जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel best study point में। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए त्रिभुज का कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर के आया हूं और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए देर ना करते हुए हम शुरू करते हैं दोस्तों। तो देखिए पहला प्रश्न, पहला प्रश्न है आपका, किसी त्रिभुज की भुजाएं 15 सेंटीमीटर, 13 सेंटीमीटर, 14 सेंटीमीटर है तो इसका क्षेत्रफल ज्ञात करें। चलिए आप लोग पूरा वीडियो वॉच कीजिए दोस्तों, आधा देख करके भाग जाते हैं। देखिए तो इसका एक फॉर्मूला है, अर्ध परिमाप S बराबर, इसको हिंदी बोला जाता है अर्ध परिमाप, S बराबर A plus B plus C, ये त्रिभुज की भुजाएं हैं दोस्तों, ठीक है, बटा टू, ये फॉर्मूला है। अब देखिए ये अर्ध परिमाप हो गया S बराबर, तो 15 प्लस 13 प्लस 14 और बटा में 2 कर दीजिए। अब इसको सारे को जोड़ दीजिए दोस्तों, अगर इसको जोड़िएगा तो आ जाएगा 42 और 2 से काट दीजिए तो कितना आ जाएगा अर्ध परिमाप, तो कितना आएगा दोस्तों, इसको काट दिए तो 21 आ गया। कितना आया तो 21 आया दोस्तों। अब इसके बाद हमको अब निकालना है क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर S, S minus A, S minus B, S minus C, ठीक है, ये इसके ऊपर वर्ग हो जाएगा दोस्तों। अब देखिए ये जो है S बराबर कितना आया था, तो 21 आया था, 21 लिखिए और यहां पर है 21, अब माइनस कर दीजिए ए, ए कितना है तो 15 है, फिर ब्रैकेट बंद कीजिए, फिर 21 माइनस कितना है तो 13 है, फिर ब्रैकेट बंद कीजिए, फिर 21 माइनस 14। अब इसको फिर इसका रूट चढ़ा दीजिए दोस्तों। अब देखिए कितना आता है, 21 गुने 21 में 15 घटा दीजिए तो 6 आएगा, फिर 21 में 13 घटा दीजिए तो 8 आ जाएगा आपका, फिर 21 में 14 घटा देंगे तो 7 आ जाएगा। ये फिर वर्ग का चिन्ह चढ़ा दीजिए दोस्तों। अब क्या कीजिए, इसका गुना करके वर्गमूल नहीं निकालिए, इसको जो है यहीं पर तोड़ दीजिए दोस्तों। तीन गुने सात इक्कीस आ गया, तीन सात इक्कीस, फिर क्या है तीन गुने दो छह आ जाएगा। फिर क्या कीजिए आठ को दो गुने दो गुने दो हम लिख सकते हैं तीन बार, गुने सात। अब ऐसा किए दो, किए दोस्तों अब क्या करेंगे, देखिए दो दो करके निकाल दीजिए, वर्ग हो जाएगा, यानी एक तीन, एक तीन यहां से, एक तीन यहां से, तो हमारा कितना आ गया, चलिए ऊपर लिखते हैं दोस्तों, तीन आया। फिर देखिए एक सात यहां से और एक सात यहां से हम ले लिए तो ये सात आ गया। फिर है एक दो यहां से, एक दो यहां से, ये दो आ गया। फिर देखिए एक दो ये, अरे एक दो ये, तो ये दो आ गया दोस्तों। अब इसको गुना कर दीजिए तो कितना आ जाएगा, देखिए सात इक्कीस, इक्कीस दूनी बयालीस, बयालीस दूनी चौरासी, यही आपका आंसर आ गया दोस्तों। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना है दोस्तों, तो चौरासी वर्ग सेंटीमीटर, यही आपका आंसर हो गया दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। अब देखिए दूसरे प्रश्न को दोस्तों। सबसे पहले अर्ध परिमाप, इस तरह के जब भी प्रश्न आए तो अर्ध परिमाप आप निकाल लीजिएगा दोस्तों। देखिए दूसरा प्रश्न आपका, एक त्रिभुज की कोई एक भुजा 12 सेंटीमीटर है, इस भुजा से त्रिभुज की ऊंचाई 8 सेंटीमीटर है, त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होगा। ध्यान दीजिएगा दोस्तों। अब बोल रहा है त्रिभुज का एक भुजा जो है 12 सेंटीमीटर है और इस भुजा से त्रिभुज की ऊंचाई 8 सेंटीमीटर है। तो एक त्रिभुज हम बनाते हैं, ठीक है। अब देखिए कोई एक भुजा, अब बीच में हम जो सो एक लाइन दे देते हैं दोस्तों, ठीक है। अब क्या करते हैं, एक भुजा मान लीजिए ये 12 सेंटीमीटर है, 12 सेंटीमीटर, और इस भुजा से त्रिभुज की ऊंचाई 8 सेंटीमीटर है, ये ऊंचाई हो गया हमारा ए बी सी, तो बीच वाला जो है सो ऊंचाई है, तो ये 8 सेंटीमीटर है। चलिए अब देखिए बोल रहा है त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो जब इस तरह का प्रश्न दिया हो, एक भुजा दिया हो और त्रिभुज की ऊंचाई दिया हुआ हो, तो क्षेत्रफल ज्ञात करने का एक फॉर्मूला दोस्तों, त्रिभुज का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल बराबर कोई एक भुजा, कोई एक भुजा गुने त्रिभुज का ऊंचाई, ऊंचाई, ठीक है, और बटा में दो हो जाएगा। ये फॉर्मूला है दोस्तों। अब ये इतना याद रहा तो आपका आसानी से बन जाएगा। तो कोई एक भुजा तो 12 ले लिए गुने ऊंचाई 8 सेंटीमीटर बटा दो। अब काट दीजिए, दो से काटे तो दो चौके आठ, अब कितना आ गया, बारह चौक अड़तालीस, तो 48 वर्ग सेंटीमीटर दोस्तों, यही आपका आंसर आ गया। तो सही आंसर क्या आया, तो ए नंबर आया दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए तीसरे प्रश्न को देखते दोस्तों।
तीसरा प्रश्न आपका, 12 सेंटीमीटर, 18 सेंटीमीटर तथा 26 सेंटीमीटर भुजा वाले त्रिभुज की तीनों भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाया गया, इससे ठीक बीच में बने त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होगा? देखिए दोस्तों, एक त्रिभुज बनाते हैं पहले, ठीक है, इस तरह के एक त्रिभुज है और बोल रहा है त्रिभुज के तीनों भुजाओं को मध्य बिंदुओं को मिलाया गया, यहां, यहां और यहां मध्य बिंदु ले लिए, इसका नाम दे दीजिए ए, बी और सी। अब इसको मध्य बिंदु को यहां से मिला दीजिए, ये यहां से यहां, ये यहां से यहां और ये यहां से यहां, इसका भी नाम दे दीजिए डी, ई और एफ। अब क्या कीजिए, देखिए ये त्रिभुज के अंदर त्रिभुज है, ठीक है, तो वो आधा हो जाएगा, तो त्रिभुज त्रिभुज डी ई एफ की भुजाएं की भुजाएं भुजाएं अब सबको आधा कर दीजिए, ये 12 सेंटीमीटर, ठीक है, फिर 18 सेंटीमीटर का आधा कर दीजिए, फिर 26 सेंटीमीटर का आधा कर दीजिए। अब इसको काटेंगे तो हमारा आ जाएगा, कितना आ जाएगा, 6 आ गया, इसको काटे तो 9 आ गया, इसको काटे तो 13 आ गया दोस्तों। चलिए इतना तो आप लोग को समझ में आ गया कि तीनों भुजाएं आ गया। अब हम अर्ध परिमाप निकालेंगे, S बराबर, तो S बराबर होता है अर्ध परिमाप बराबर A plus B plus C बटा दो। अब हम इसको निकालते हैं, देखिए छह प्लस नौ प्लस तेरह, इसको जोड़ दीजिए और दो से डिवाइड कर दीजिए, तो नौ छः पंद्रह और तेरह अट्ठाईस हो जाएगा। अट्ठाईस में दो से डिवाइड कीजिएगा तो चौदह आ जाएगा। कितना आ जाएगा दोस्तों, चौदह आ जाएगा। अब ध्यान दीजिएगा दोस्तों, थोड़ा सा लंबा हो जाता है ये क्वेश्चन, इस तरह का प्रश्न जो भी रहता है थोड़ा सा लंबा हो जाता है, लेकिन टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालेंगे, त्रिभुज डी ई एफ का क्षेत्रफल, त्रिभुज डी ई एफ का क्षेत्रफल। अब जो हम पहले फार्मूला बताए थे दोस्तों वही फार्मूला लगेगा, ठीक है, S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। चलिए जगह नहीं बन रहा है, समझ लीजिए मैं जो बोल रहा हूँ। उसके बाद क्या कीजिए, ये तो हमारा अर्ध परिमाप एस बराबर चौदह आया था, अब यहां लिखिए चौदह, फिर ब्रैकेट बंद, चौदह माइनस कितना है तो छह है, फिर चौदह माइनस नौ है, फिर चौदह माइनस तेरह है। अब इस पर वर्ग चढ़ा दीजिए। अब देखिए दोस्तों, चौदह गुने चौदह में छह गया तो आठ गुने चौदह में नौ गया तो पांच और चौदह में तेरह गया तो एक, इसका वर्ग चढ़ा दीजिए। और जब इसको हम गुना करेंगे, क्योंकि उस तरह तोड़ने से आंसर नहीं आएगा दोस्तों, ठीक है, तो इसको गुना करेंगे तो 560 आ जाएगा। और 560 का जब वर्ग हम करेंगे, वर्गमूल निकालेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा तेईस पॉइंट सिक्स सिक्स, ठीक है, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो सही आंसर क्या हुआ, तो ए नंबर हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए चौथे नंबर प्रश्न दोस्तों, चौथा नंबर प्रश्न बोल रहा है किसी समबाहु त्रिभुज की भुजा 8 सेंटीमीटर है तो उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। देखिए दोस्तों, क्या है, पढ़ाई एक तपस्या है और अगर आप इससे भागिएगा तो सक्सेस नहीं होइएगा। और खास करके दोस्तों आप लोग मैथ से बहुत ज्यादा भागते हैं, मैथ से डरिए नहीं, मैथ पे काम कीजिए, मेहनत कीजिए। ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों कि संभव नहीं है, इसलिए आप लोग दिन रात मेहनत कीजिए मैथ से, मैथ से भागिए नहीं। जब भी मैं कम्युनिटी में डालता हूं मैथ तो क्या है, उसका आंसर देने वाले लोगों की संख्या बहुत कम आती है। और जीके में डालता हूं तो बहुत सारे लोग 2000-3000 लोग वोट कर देते हैं और मैथ में वोट नहीं करते। डरते क्यों हैं? इसलिए मैथ से डरना बंद कीजिए और मेहनत कीजिए दोस्तों। और मैथ नहीं जानिएगा तो जॉब होना बहुत मुश्किल है, इसलिए आप लोग मैथ पे काम कीजिए दोस्तों। चलिए अब देखिए चौथा क्वेश्चन। अब बोला किसी समबाहु त्रिभुज की भुजा 8 सेंटीमीटर है तो उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। समबाहु यानी सभी भुजा बराबर, ठीक है, समबाहु मतलब क्या होता है, सभी भुजा, ये भी 8 है, ये भी 8 है, ये भी 8 है दोस्तों, ठीक है। तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर, क्षेत्रफल बराबर होता है रूट थ्री बाई फोर गुने भुजा स्क्वायर, भुजा का स्क्वायर, ये फॉर्मूला है दोस्तों। अब देखिए रूट थ्री बाई फोर लिख दीजिए और भुजा कितना है तो 8 सेंटीमीटर, तो गुने आठ गुने आठ कर देंगे हम, इसको काट दीजिए, चार दूनी आठ तो कितना आ जाएगा, आ जाएगा सोलह, आठ दूनी सोलह रूट थ्री, यही आपका आंसर आ गया दोस्तों। तो सही आंसर क्या आया, तो ए नंबर आया दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए पांचवें नंबर प्रश्न दोस्तों।
पांचवा नंबर प्रश्न है आपका, एक समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल पच्चीस रूट थ्री वर्ग सेंटीमीटर है, तो त्रिभुज की भुजा ज्ञात करें। अब भुजा ज्ञात करने बोल रहा है, तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल, समबाहु त्रिभुज है तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर रूट थ्री बाई फोर गुने भुजा स्क्वायर, अभी बताए थे हम, ठीक है, ये फॉर्मूला है। अब यहाँ समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल, यहाँ क्षेत्रफल दिया हुआ है तो यहाँ लिख दीजिए पच्चीस रूट थ्री लिख दीजिए, ठीक है, बराबर रूट थ्री बाई फोर, और हमको भुजा निकालना है, भुजा को एक्स मान लीजिए या ए मान लीजिए, चलिए ए मान लेते हैं, ठीक है, ए स्क्वायर। अब ये और ये तो कट जाएगा, ठीक है, बराबर के बाद दोनों कट गया, तो हमारा जो है क्या बचा, ए स्क्वायर बराबर ये तिरछा गुना हो जाएगा, तो पच्चीस चौके सौ हो जाएगा दोस्तों। अब क्या करेंगे हम, देखिए ए है, अब ये जो स्क्वायर जब इधर आएगा तो इस पर रूट चढ़ जाएगा दोस्तों, और जब इसका हम वर्ग निकालेंगे तो दस आएगा। तो सही आंसर क्या आ गया दोस्तों, तो दस सेंटीमीटर, यही आपका आंसर आ गया। तो सही आंसर क्या आया, तो ए नंबर आया दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए छठे नंबर पर दोस्तों, आप मैथ पे काम कीजिए दोस्तों, रेगुलर बनाइए, रेगुलर पढ़िए, ठीक है, कोई ऐसा चीज नहीं है दुनिया में जो मुश्किल है। आप लोग रेगुलर काम कीजिए, मैथ से भागिए नहीं, तभी रिजल्ट कर पाइएगा। छठा नंबर प्रश्न है, एक समबाहु त्रिभुज की भुजा छह सेंटीमीटर है तो उसकी ऊंचाई ज्ञात करें। यहां भी समबाहु त्रिभुज है दोस्तों, ठीक है, समबाहु त्रिभुज की भुजा छह सेंटीमीटर है तो उसकी ऊंचाई, एक समबाहु त्रिभुज है इस तरह का, ठीक है, और ये सारे के सारे छह सेंटीमीटर है, तो इसकी ऊंचाई, ऊंचाई तो ये होगा, ठीक है, ऊंचाई जो है ये होगा, तो ए बी सी और इसका नाम दे दीजिए कुछ डी। तो समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई बराबर, समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई, ऊंचाई बराबर, इसका फॉर्मूला है रूट थ्री बाई टू गुने भुजा, ये फॉर्मूला है दोस्तों, इसमें स्क्वायर नहीं आएगा। अब देखिए रूट थ्री बाय टू गुने भुजा कितना है तो छह सेंटीमीटर है, छह लिख दीजिए। अब इसको जो काट दीजिए, दो तिया छह, तो कितना आ जाएगा आंसर थ्री रूट थ्री, यही आपका आंसर आ गया दोस्तों। अब बताइए कितना छोटा क्वेश्चन है, और अगर आप नहीं जानते होंगे तो नहीं बना पाइएगा, लेकिन फार्मूला याद होनी चाहिए दोस्तों। इसलिए सारे फार्मूले आप लोग नोट करते जाइए, ठीक है। मैं सारे चैप्टर इसी तरह पढ़ा दूंगा। चलिए, तो सही आंसर क्या आया, तो ए नंबर आया दोस्तों। और पीडीएफ आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, मैं डाल दूंगा टेलीग्राम में। चलिए, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें दोस्तों। Thank you.